बॉलिवुड की कुईन कंगना रनौत का आच बॉथ दे हैं कंगना बॉलिवुड की बोल्ड एक्ट्रिसेज में से एक हैं जो हर मुद्दे पर खुल कर अपनी बात रखती हैं कंगना ने कहा था मैं जब 15 या 16 साल की थी तब मैं घर से भाग गई थी और मुझे लगा कि मैं सभी सितारों को अपनी मुठी में भर लूँगी घर छोडने के बाद मैं ड्रग एडिक्ट हो गई थी कंगना ने खुद बताया था जैसे ही घर से भागी तब देड से दो साल में मैं फिल्म स्टार थी और साथी ड्रग एडिक्ट भी मेरी लाइफ में बहुत कांड चल रहे थे मैं ऐसे लोगों के हाथ फस गई थी जहां से मैं निकल ही नहीं सकती थी सिर्फ मौत ही मुझे वहाँ से भाग निकाल सकती थी मैं उस समय नाबालिक थी वहाई एक इंटर्व्यू में कंगना ने कहा था कि इसी दोरान वो एक शक्स से मिली थी और उसने कंगना को ड्रेग एडिक्ट बना दिया था कंगना ने कहा था मुझे एक पार्टी में ले जाया गया मुझे महसूस हुआ कि मेरी ड्रिंक में कुछ मिलाया गया है क्यूंकि उस वक्त जो कुछ हो रहा था वो मेरी मर्जी से नहीं हो रहा था फिर वो शक्स खुद को मेरा पती मानने लगा जब मैं उससे कहती थी कि तो मेरे बॉइफरेंड या पती नहीं हो तो वो मुझे चपल से मारता था वो मुझे इंजेक्शन देने लगा ताकि मैं काम न कर सकूँ आज कंगना की बॉधरे पर थालाईवी का ट्रेलर भी रिलीस होने वाला है फिर्म के मेकर्स ने इसे खास कंगना की बॉधरे पर रिलीस करने का प्लान बनाया है थालाईवी में जैलालिता के जीवन के हर पहलू को दिखाया जाएगा इसमें जैललिता के अभिनेत्री से लेकर तमिलाडू की राजनीते में आने तक किस सफर को दर्शाया जाएगा वो कितनी उधार थी और अपनी काबलियत से नए आयाम तक पहुची इस पर फोकस होगा कंगना रनौत ने जैललिता के किरदार में ढ़लने के लिए न सिर्फ अपने एक्टिंग पर ध्यान दिया बलकि उन्होंने अपने बौडी को भी ट्रांसफॉर्म किया इस दोरान उन्होंने 20 किलो तक वजन भी बढ़ाया कैरेक्टर की मांग के मताबिक कंगना को वजन बढ़ाना था इस दोरान सबसे बड़ा चैलेंज था उन्हें दोबारा शेप में वापस आना ऐसे में कंगना ने खूब मेहनत की कंगना रनौत ने इस बात का खुलास आपने ट्वीट में किया उन्होंने लिखा जब ट्रेलर लांच को सिर्फ एक दिन रह गया है तो बता दूं कि कुछ महीनों में इस किरदार के लिए 20 किलो वजन बढ़ाना और घटाना अकेला सबसे बड़ा चैलेंज नहीं था इंतजार कुछ घंटों में खत्ब होने वाला है और उसके बाद जया हमेशा के लिए आपकी होगी ये भी बता दें कि कंगना को चौथी बार नैशनल आवोज से नमाजा गया है कंगना को फिल्म मनी करनिका और पंगा के लिए इस आवोज से नमाजा गया है इससे पहले भी कंगना ने तीन बार नैशनल अवार्ड जीता है कंगना अब तक चार बार नैशनल अवार्ड जीत चुकी है TV9 भारत वर्ष की तरफ से कंगना रनाओत को उनके बहुत देकी धेर सारी शुब काम नहीं हमारी वीडियो को लेकर आपकी क्या रहा है हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताएं वीडियो को शेर करें लाइक करें बागी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा डिजिटल चैनल TV9 भारत वर्ष प्राइब ग्राइब करें लाइब करें हमारा डिजिए टुनिया करें हमारा रहा है